काफ़ी लोग मेरे instagram पर मुझे डीएम्स करते हैं, मुझसे पूछते हैं कि भाई हम reels पर शॉर्ट video बनाते हैं और जैसे ही हम reels पर किसी भी साउंड पर video बनाते हैं तो हमें एक नोटिफिकेशन आता है। नोटिफिकेशन जो होता है वो कुछ इस तरह का होता है। यहाँ स्क्रीनशॉट आप देख सकते हो, इस तरह का यहाँ पर नोटिफिकेशन आ जाता है। इस नोटिफिकेशन का मतलब क्या है, ये हमें क्यों आता है? जब भी कभी हम किसी की भी ऑडियो को यूज़ करके अपनी video को बना करके अपलोड कर देते हैं, video अपलोड होने के बाद में हमें ये वाला नोटिफिकेशन आता है, इसका क्या मतलब है, प्लीज़ आप हमें बताएं। तो इस video से आप यही जानेंगे कि इस नोटिफिकेशन का मतलब क्या होता है और ये आपको क्यों मिलता है। अगर आप इसके बारे में सही जानकारी चाहते हो तो video को बिना स्किप किए आपको एंड तक देखना होगा। video स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं Shahid SS YouTube channel. Channel पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी video की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये जो नोटिफिकेशन होता है ये instagram की तरफ से आपको मिलता है। जब भी कभी आप reels पर video बनाते हो और किसी दूसरे के साउंड को यूज़ करके आप अपनी reels को बनाते हो तो ये नोटिफिकेशन आपको इसलिए मिलता है कि जिस पर्सन का, जिस बंदे का, जिस instagram यूज़र्स का ऑडियो आपने यूज़ किया है, अब वो जो ऑडियो है आपकी video के अंदर उसको ऐड कर दिया गया है। इसका मतलब है कि instagram आपसे यहाँ पर कह रहा है इस नोटिफिकेशन के जरिए कि जो ऑडियो आपने यूज़ किया है किसी दूसरे पर्सन का, वो आपकी reels के अंदर ऐड कर दिया गया है और सक्सेसफुली ऐड कर दिया गया है। इस वजह से आपको ये नोटिफिकेशन देखने को मिलता है। इसका मतलब यही होता है कि आपने किसी दूसरे पर्सन के ऑडियो पर video को बनाया है, reels पर video को क्रिएट किया है, उसके बाद में उसको अपलोड किया है और जैसे ही आप अब किसी के भी ऑडियो को यहाँ पर ऐड करते हो अपनी video के अंदर तो आपको ये नोटिफिकेशन ज़रूर देखने को मिलता है। तो इसका यही मतलब है कि instagram आपसे बताता है, आपसे कहता है कि जो ऑडियो आपने यूज़ किया है उसको हमने सक्सेसफुली ऐड कर दिया है आपकी video के अंदर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वो सक्सेसफुली ऐड हो गई है। तो इसका सिर्फ यही मतलब होता है और कोई इसका मतलब नहीं होता है। I hope कि आपको ये video अच्छी लगी होगी, आपको पसंद आई तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली video में।